हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra purohit है। अगर आप IIT JAM exam दे रहे हैं या फिर GATE एग्जाम दे रहे हैं तो यहाँ पे दो से तीन डाउट्स रहते हैं स्टूडेंट्स के कि सर एग्जाम में 25 दिन बचा हुआ है, सर हमें जो एग्जाम का पेपर है खास करके जो IIT JAM का है उसके अंदर NAT टाइप के क्वेश्चंस भी आते हैं, एमसीक्यूज भी आते हैं, एमएसक्यूज भी आते हैं, तो सर पेपर में सबसे पहले किस टाइप के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना चाहिए एंड अटेम्प्ट करते वक्त क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। दूसरी बात यह है। तीसरी बात यह है कि सर जो क्वेश्चंस हम लोग अटेम्प्ट करते हैं तो टाइम को हम कैसे वहां पे लाइक ग्रुप में डिवाइड करेंगे, सर इतने मिनट में ये वाले क्वेश्चंस कर लें, इतने मिनट में ये वाले कर लें। तो ये भी मैं आज आपके सामने डिस्कस करूंगा कि जो तीन घंटे होते हैं, देखो होता है कि आप साल भर कितनी भी मेहनत कर दो पर जो तीन घंटे आपके एग्जाम में जब आप एग्जाम दे रहे होते हैं वो बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं कि आप उस तीन घंटे में अपने आप को कैसे मैनेज करते हैं एंड क्वेश्चंस को वहां पे कैसे सॉल्व करते हैं। तो यार ये सब बातें आज मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। तो सुन देखिए, तो सबसे पहले हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे जो न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। तो पहली बात तो यहां पे होता है कि जो सबसे पहले पेपर आप स्टार्ट करें तो आपको NAT टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि जब हम एग्जाम देने जाते हैं तब थोड़ा सा हमारा कंसंट्रेशन अच्छा होता है, तो हमें NAT टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहिए। Second, attempt all question as there is no negative marking, क्योंकि जो NAT टाइप के क्वेश्चंस होते हैं वो 30 मार्क्स के होते हैं। यहां पे जो 10 क्वेश्चंस होते हैं वो 2 मार्क्स के आते हैं और 10 क्वेश्चन जो होते हैं वो 1 मार्क के आते हैं, है ना। मतलब टोटल 20 क्वेश्चंस आते हैं और इसका जो वेटेज होता है वो 30 मार्क्स का होता है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जो NAT टाइप के क्वेश्चंस है वो सबसे पहले अटेंड करने चाहिए एंड सभी क्वेश्चंस को अटेंड करना चाहिए, क्योंकि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। पर यहां पे सबसे बड़ी बात होती है कि जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उन सब में कहीं ना कहीं मैथमेटिकल कैलकुलेशंस होती है, तो आपको कैलकुलेटर चलाना बहुत अच्छे तरीके से आना चाहिए। अगर आपको ऑनलाइन एग्जाम देते वक्त कैलकुलेटर को कैसे यूज करते हैं ये नहीं आता है तो इस पे मैंने एक वीडियो अपलोड कर रखा है, यहां पे पॉपअप हो रहा होगा, यहां पे आप देख सकते हैं, और इसका जो लिंक है वो आपको आई टैब पे भी मिल जाएगा। तो कैलकुलेटर कैसे यूज करने हैं ये बिल्कुल सही तरीके से आपको आना चाहिए, क्योंकि न्यूमेरिकल आंसर टाइप में कहीं ना कहीं कैलकुलेशंस ज्यादा होती है, राइट। नेक्स्ट बात करेंगे check the units asked in the answer. हमेशा जब भी आप आंसर लिखो तो वहां पे आपको यूनिट पता होना चाहिए कि भाई यूनिट क्या है उसका, राइट, है ना। लाइक जैसे मीटर पर सेकंड, खैर ये फिजिक्स वाले बच्चों के लिए ज्यादा होता है, मैथ्स में यूनिट का कोई ज्यादा रोल नहीं होता है, बट कहीं ना कहीं आपको ये देखने की जरूरत है कि आपको किस यूनिट में वो आंसर पूछ रहा है, उसके अंदर आपको इसको लिखना होता है, है ना। नेक्स्ट बात करते हैं check the decimal digits and sign required. हमेशा जब आप आंसर लिखें तो देखिए अगर माइनस टू आंसर आ रहा है या प्लस टू आंसर आ रहा है या टू पॉइंट सेवन फाइव आ रहा है तो आपको कहीं ना कहीं उसको राउंड फिगर करना है या आपको किस रेंज में लिखना है, ये थोड़ा सा आपको देखना चाहिए। NAT टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में जो रिक्वायरमेंट होती है वो कहीं ना कहीं फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, सीधे सीधे कंसेप्ट्स होते हैं और कहीं ना कहीं आपकी जो मैथमेटिकल कैलकुलेशंस है वो बहुत फास्ट होनी चाहिए, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ज्यादा टाइम लगाते हैं, क्योंकि हर क्वेश्चन में आपको यहाँ पे दो से तीन मिनट देने होते हैं। अगर ज्यादा मिनट दे देंगे आप तो कहीं ना कहीं आपका समय खराब होगा। तो आप ये टारगेट लेके चलिए कि भैया मेरे को इतना टाइम में इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। अब बात करते हैं कि सर अगर हमारे पास NAT टाइप के क्वेश्चंस कितने सही कर दें तो हमारा लाइक ठीक रहेगा। तो मैं आपको कहना चाहता हूं कि यहां पे आपके पास आते हैं 20 क्वेश्चंस, अगर आप 12 क्वेश्चन भी सही कर देते हैं तो कहीं ना कहीं आपके लिए एक बहुत अच्छा एक स्कोर होने का चांसेस रहता है। दिमाग में ये लेके चलिए कि 20 में से मेरे को कम से कम 12 क्वेश्चन यहां पे सही करने, अटेम्प्ट तो पूरे के पूरे ही करने हैं। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे कि अगला हमें क्या करना चाहिए। तो नेक्स्ट आपको NAT टाइप के क्वेश्चंस के बाद आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करना चाहिए। पर यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं आपको सामने बताऊंगा कि आपको NAT टाइप क्वेश्चंस जो हमारे पास 20 क्वेश्चंस आ रहे हैं उसमें आपको कितना टाइम देना चाहिए, है ना। तो टाइम को मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा किसमें किसमें कितना टाइम दें। पहले हम यहाँ पे स्ट्रेटेजी को डिस्कस कर लेते हैं। बात करेंगे जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, यहाँ पे टोटल 50 मार्क्स का वेटेज होता है। IIT JAM का टोटल जो पेपर होता है वो 100 मार्क्स का होता है, जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन 50% मार्क्स का वेटेज रखता है। बट यहां पे कहीं ना कहीं नेगेटिव मार्किंग होती है, तो आपको सोच समझ के क्वेश्चंस को यहां पे अटेम्प्ट करना होता है, क्योंकि ज्यादा नेगेटिव क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने से भी कहीं ना कहीं आपके स्कोर को अफेक्ट करता है। तो ये थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है। आपकी जो एक्यूरेसी लेवल है कम से कम 90% प्लस होना चाहिए कि आपको लगता है कि हाँ यार ये क्वेश्चन पूरा 100% तो नहीं है, पर हाँ 90% मुझे मालूम है कि इस क्वेश्चन में ये इसका आंसर हो सकता है। तो थोड़ा आपका एक्यूरेसी लेवल अच्छा होना चाहिए। दूसरा है, जो भी आपको लग रहा है कि यार ये क्वेश्चन डाउटफुल है, मुझे समझने में दिक्कत आ रही है, इसमें कैलकुलेशन ज्यादा हो रही है, प्लीज उसको छोड़ दीजिए, उसको बाद में करना है। पहले जो जो क्वेश्चंस आपको आ रहे हैं उस पर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं और उसको ज्यादा पहले करें। सो जो नेक्स्ट पॉइंट है, डोंट फ्लूक. कहीं ना कहीं आपको तुक्के नहीं मार रहे हैं। बच्चे क्या करते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में चार में से एक ऑप्शन को ऐसे टिक कर देते हैं ना कि हाँ यार ये इसका आंसर हो सकता है। भैया ऐसे नहीं करें आप, क्योंकि कहीं ना कहीं नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे होती है तो वो आपके स्कोर को अफेक्ट कर सकती है। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में तुक्का तो बिल्कुल ना लगाएं। अब आपके मन में सवाल उठता है कि सर यार ना जब हम सॉल्व करते हैं पेपर तो कभी-कभी हमें लगता है कि यार चार में से दो ऑप्शन तक हम पहुंच जाते हैं, फिर हमें कंफ्यूजन होता है कि सर यार इन दोनों में से कौन सा करेक्ट हो सकता है, तो हमें कितना रिस्क लेना चाहिए। यहां पे जो इसका वेटेज होता है वो 50 मार्क्स का होता है, जहां पर 10 क्वेश्चन जो होते हैं वो हमारे पास 1 मार्क्स के होते हैं और 20 क्वेश्चन जो होते हैं वो 2 मार्क्स के होते हैं। तो आपको ये ध्यान देने की जरूरत है कि टोटल हमारे पास 30 क्वेश्चंस आ रहे हैं और उस 30 क्वेश्चंस के अंदर आपको ऐसा लगता है कि यार मैंने है ना लगभग 20 क्वेश्चन सही कर दिए हैं, राइट, या मैंने 18 क्वेश्चन सही कर दिए हैं। अब आपको रिस्क कितनी लेनी चाहिए? आपको लगता है कि सर 3-4 क्वेश्चन में मुझे डाउट आ रहा है, दो ऑप्शन तक पहुंच गया हूं, तो मुझे रिस्क लेनी चाहिए क्या, उन 4-5 क्वेश्चन को सही करना चाहिए? तो यहां पे जो रिस्क का क्राइटेरिया होता है वो 10% का होता है। जितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं MCQ में उसका 10% आप रिस्क ले सकते हैं। मतलब यह हुआ कि मान लीजिए आपने 18 क्वेश्चन सही किए तो 1.8 दैट इज अप्रोक्सीमेटली 2 क्वेश्चन में आप यहां पे रिस्क लीजिए, इससे ज्यादा मत लीजिए, राइट। कहीं ना कहीं वो आपके मार्क्स को अफेक्ट करेगा, है ना। अब आपके मन में ये सवाल उठता है कि सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर कितने सही हो जाए तो हमारे लिए स्कोर अच्छा हो सकता है। तो यहां पे अगर आप 30 क्वेश्चन की बात करें तो 30 क्वेश्चन में से अगर आपके 18 क्वेश्चन भी सही हो जाते हैं, 18 से 20, तो यार एक अच्छा स्कोर माना जाएगा, राइट। मतलब 15 से ऊपर आपके क्वेश्चन सही होने चाहिए, राइट, तो आपका स्कोर अच्छा हो सकता है। देखो आपको अगर मैं IIT JAM मैथमेटिक्स की बात करूं या नॉर्मल दूसरे जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं, आपका जो अच्छा स्कोर माना जाता है वो 100 में से 50 अबव माना जाता है। अगर आपके मतलब खास करके मैथ्स की बात करें तो 40 से ऊपर तो आईआईटी मिल ही जाता है, राइट। अच्छा आईआईटी आपको 40 से ऊपर मार्क्स में मिल जाएगा आराम से। अगर आपका स्कोर 100 में से 40 से ज्यादा आ रहा है तो आपको अच्छा आईआईटी मिलने की संभावना यहाँ पे होती है। आपकी जो रैंक है वो अंडर 200 आराम से हो जाती है, राइट। तो आपको बताना चाह रहा हूं कि दिमाग में ज्यादा स्ट्रेस मत लेके चलिए ना, हमेशा पागलों की तरह मत करिए कि 100 में से 100 मार्क्स लेके आने हैं, मेरे को सभी क्वेश्चन सही करने हैं, किसी से भी नहीं होते हैं, राइट। हमेशा आप ये दिमाग में लेके चलिए कि मेरे को इतना कम से कम स्कोर करना है। जब भी कोई टीम क्रिकेट का मैच खेलती है तो उसके दिमाग में वो सेट लेके चलते हैं कि हमें इतना स्कोर करना है, फिर उतना स्कोर के बाद फिर वो खेलना स्टार्ट करते हैं और फास्ट खेलना चालू कर देते हैं, राइट। इसी टाइप से हमें हमें भी यही करना है। आपको ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हाँ यार 40 मार्क्स मेरे आ सकते हैं, मैं आईआईटी तो 100% चला जाऊंगा। अब मुझे आईआईटी बॉम्बे या आईआईटी दिल्ली जाना है, उसके लिए मुझे थोड़ी सी और कहीं ना कहीं मेहनत करने की जरूरत है और भी अच्छे क्वेश्चंस को मुझे अटेंड करना है ताकि मेरा स्कोर 50 तक मैं लेके जाऊं, राइट। तो ये दिमाग में हमेशा याद रखिए, आपको 55 में से 25 क्वेश्चन कम से कम सही होंगे तो आप अच्छा कर सकते हैं। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके अगर आप बात करी जाए 30 में से यहां पे कम से कम अगर 15 से 18 क्वेश्चन अगर आपके सही हो जाते हैं तो आप अच्छा स्कोर यहां पे कर सकते हैं। इसमें यहां पे जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं सीधे स्टेटमेंट बेस्ड आते हैं, कंसेप्ट बेस्ड आते हैं। अगर कोई क्वेश्चन ऐसा लग रहा है जिसमें कैलकुलेशन नजर आ रही है, भैया कैलकुलेशन मत जाइए, कहीं ना कहीं ऐसा देखो आपको कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैलकुलेशंस नहीं पूछी जाती है, वहां से ट्रिक पूछी जाती है और ट्रिक अगर आपको पता है तो उस क्वेश्चन को आप देखते ही कर सकते हो। जैसे अगर मैं आपके सामने बात करूं ग्रुप थ्योरी ट्रिक बेस्ड का सब्जेक्ट है, लीनियर अलजेब्रा अगर आपके कंसेप्ट पता है, शॉर्ट ट्रिक पता है तो आप देखते क्वेश्चन को कर सकते हैं। स्टूडेंट सीक्वेंस एंड सीरीज है, फंक्शन ऑफ सेवरल वेरिएबल है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स है जिसमें आपको देखते ही पता पड़ जाएगा इसका आंसर क्या है। Getting my point. और मैंने बच्चों को इतने क्लास के अंदर क्वेश्चन प्रैक्टिस करा रखे हैं, प्लस हमारी जो कॉम्बैट सीरीज की बुक है अगर आप देखेंगे तो वहां पे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस मैंने वहां पे दिए हैं, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके बहुत अच्छा लाइक कंसेप्ट बिल्डिंग होगा। इसमें अगर आप चाहते हैं इसको बाय करना तो अमेजोन से आप बाय कर सकते हैं, इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और यहाँ पे आप इमेज भी इसकी देख सकते हैं, अमेजोन पे आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, यहाँ से आप बाय कर सकते हैं इस बुक को। इसमें यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है कि सबसे पहले आपको उन क्वेश्चंस को करना चाहिए, जैसे 30 क्वेश्चन है तो ऐसे क्वेश्चन को पहले अटेंड करिए जिसमें कैलकुलेशन कम से कम है, राइट। अब इसमें कितना टाइम देना चाहिए वो हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। अब बात करेंगे इसमें मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन जो होते हैं वो 10 क्वेश्चंस आते हैं और इसका जो वेटेज होता है वो 20, मतलब हर क्वेश्चन यहाँ पे 2 मार्क्स का होता है। मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन का मतलब होता है कि एक क्वेश्चन है जिसके एक से ज्यादा आंसर हो सकते हैं। अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन है उसका ए और सी ऑप्शन करेक्ट है, अगर आपने इन दोनों को सही किया है तो आपको मार्क्स मिलेगा, पर अगर बाई चांस आपने सिर्फ ए करा है, सी नहीं करा है, तो आपका मार्क्स डिडक्ट नहीं होगा, पर आपको मार्क्स भी नहीं मिलेगा। सुनिए यहाँ पे नो नेगेटिव मार्किंग है, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं होती है इसके अंदर, है ना। पर सुन यहाँ पे इसको सबसे आखिरी में आपको करना चाहिए। सबसे पहले न्यूमेरिकल आंसर टाइप करना चाहिए, फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करना चाहिए, फिर आपको एमएसक्यू टाइप के क्वेश्चंस करने चाहिए, है ना। इसको सबसे लास्ट में करना चाहिए। सुन यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है कि ये जो एमएसक्यू होते हैं ये कहीं ना कहीं काउंटर एग्जांपल बेस्ड होते हैं, राइट। आपको कहीं ना कहीं ऐसे जैसे कि रॉन्स्किन की बात करी जाए या फंक्शन ऑफ सेवरल वेरिएबल की बात करी जाए या ग्रुप थ्योरी है, लीनियर अलजेब्रा, ऐसे लाइक स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं या थ्योरम के स्टेटमेंट होते हैं, है ना। अगर आपको इसको सही करना है तो आपको कंसेप्ट्स और काउंटर एग्जांपल आने चाहिए, प्लस थ्योरम के जो स्टेटमेंट है उसका कन्वर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, कन्वर्स ट्रू है कि नहीं है, अगर नहीं है तो कौन सा एग्जांपल है उसका। जैसे मान मान लीजिए मैं आपके सामने बात करता हूं कि अगर ग्रुप थ्योरी की बात करी जाए तो क्लिन्स फोर ग्रुप है या क्वाटर्नियन ग्रुप है, हर सब ग्रुप अगर नॉर्मल है तो ग्रुप यहां पे हमारे पास अबिलियन हो ऐसा जरूरी नहीं है, पर अगर ग्रुप अबिलियन होता है तो उसके सभी सब ग्रुप नॉर्मल होते हैं। अब यहां पे काउंटर एग्जांपल क्या होगा, Q8 हो जाएगा। Q8 के सभी सब ग्रुप नॉर्मल होते हैं पर Q8 खुद अबिलियन नहीं होता। तो ऐसे आपके काउंटर एग्जांपल्स आपको पता होना चाहिए। Every convergent sequence is bounded but converse may not be true, minus one power n इसका एग्जांपल है, आपको उसके बारे में पता होना चाहिए, राइट। हर सब्जेक्ट के आपको कहीं ना कहीं काउंटर एग्जांपल्स और, और जो थ्योरम के स्टेटमेंट्स है वो आपको पता होंगे, तो यार इसको आप बहुत इजीली यहां पे कर सकते हैं। सबसे कम समय में यहां पे आप इसको कर सकते हैं, क्योंकि यहां पे सीधे स्टेटमेंट मिलेंगे, आपको ज्यादा कैलकुलेशंस नहीं मिलेगी। तो ये वाला जो पोर्शन होता है अच्छा स्कोरिंग होता है और कम टाइम में आप इसको अच्छे तरीके से कर सकते हैं। नेक्स्ट यहां पे सभी को आपको अटेम्प्ट करना है, यहां पे दिमाग नहीं लगाना है, सबके सब क्वेश्चंस को आपको यहां पे अटेम्प्ट करना चाहिए। अब आपके मन में सवाल उठेगा कि गुरुजी हमें कितना टाइम किसमें देना चाहिए। टाइम मैनेजमेंट बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। मैं आपके सामने थोड़ी सी कुछ कैलकुलेशन बताऊंगा और वो कैलकुलेशन आपको दिमाग में रखनी ही रखनी है, राइट। सो सुन, टाइम मैनेजमेंट बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, किसमें कितना कितना टाइम देना चाहिए वो मैं आपके सामने बताऊंगा। सो सबसे पहले आप यहां पे NAT टाइप के जो क्वेश्चंस हैं उसके अंदर आपको यहां पे थर्टी मिनट देने चाहिए। तीस मिनट में वो क्वेश्चन करने चाहिए जो देखते ही हो रहे हैं, देखते ही हो रहे हैं कि हाँ यार इसमें कैलकुलेशन सीधा सीधा फार्मूला लग रहा है और मैं कर सकता हूं। तो भैया आपके पास यहां पे कितने क्वेश्चन है, ट्वेंटी थे। मान लीजिए ट्वेंटी में से आपने देखते ही यहां पे आठ क्वेश्चन सॉल्व कर दिए। कितने कर दिए भैया, आठ कर दिए। अब नेक्स्ट आ जाओ आप एमसीक्यू के अंदर। किसमें आ जाओ भैया, एमसीक्यू के अंदर आओ, है ना। अब एमसीक्यू जो होता है यहां पे कहीं ना कहीं बहुत बड़ा रोल प्ले करता है और वहां पे आपको क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ना होगा और ये 50% वेटेज रखता है, राइट। इसमें आपको ज्यादा टाइम देना चाहिए, है ना। तो मान लीजिए आपने एमसीक्यू जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो हमारे पास यहाँ पे टोटल 30 क्वेश्चंस आते हैं, है ना। यहाँ भी 30 क्वेश्चन ही आएंगे भैया, यहाँ पे हमारे पास 20 क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पे हमारे पास 30 क्वेश्चन आते हैं, राइट। ये आपको ध्यान देने की जरूरत है। तो सुन, यहाँ पे जो 30 क्वेश्चन आते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के, इसके अंदर आपको यहाँ पे 45 मिनट देना चाहिए और वो क्वेश्चंस को पहले करना चाहिए जो आपको बिल्कुल देखते ही हो रहे हैं। अब मान लीजिए इसमें कि देखते ही जो क्वेश्चन हो रहे हैं वो हो गए, मान लीजिए 12 क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें आपको लग रहा है कि यार हाँ साहब देखते ही हमारे पास हो रहे हैं, राइट। अब आपको वो क्वेश्चन ऐसा है कि यार ये क्वेश्चन मेरे से हो तो जाएगा पर यार मुझे अभी नहीं करना है, राइट, मैं इसको बाद में करूंगा, तो उसको रिव्यू में डाल दीजिए आप, है ना। जैसे एनएटी टाइप के क्वेश्चंस में आपने 8 अटेंड कर लिए, पर आपको लग रहा है कि ये 4-5 है, इनको मैंने पढ़ा है, मैं कर सकता हूं, पर अभी इंस्टेंटली नहीं हो रहा है, उसको रिव्यू में डाल दीजिए, मार्क रिव्यू कर दीजिए उसको ना, ताकि आप नेक्स्ट सेकंड फेज में इसको करेंगे, है ना। उसके बाद हम बात करेंगे सुन एमएसक्यू के बारे में। एमएसक्यू में हमारे पास यहाँ पे जो क्वेश्चन आते हैं वो कितने आते हैं, 10 आते हैं, टोटल 60 क्वेश्चन आते हैं। आई थिंक मैंने यहाँ पे 55 बोला था, आई एम सॉरी, यहाँ पे आपके पास 60 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं ना, 60 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, राइट। तो 60 में से आपको यहाँ पे कितने करने हैं बाद में बात करेंगे। अब बात करेंगे सुन एमएस, इसमें मैंने आपसे बोला था कि सबसे कम टाइम लगता है इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। तो एमएसक्यू जो होते हैं वो 10 क्वेश्चन आते हैं। मुझे लगता है कि आप देखते ही यहाँ पे कम से कम 5 क्वेश्चन तो आप कर सकते हैं और इस 20 मिनट में आप आराम से एमएसक्यू टाइप के क्वेश्चंस को कर सकते हैं, राइट। तो अगर आप देखेंगे तो आपने यहाँ पे लगभग 25 क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कर लिए। तो सुन लगभग आपको यहाँ पे 95 मिनट लगे हैं। अब आपके पास बचे हैं 85 मिनट, उसमें आपको क्या करना चाहिए, उसमें फिर आपको वापस आ जाना चाहिए एनएटी टाइप के क्वेश्चन। अब देखो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो गया क्योंकि आपने 25 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, आपको लगता है कि यार अब मैं अच्छे से कर सकता हूं। सबसे जो क्रूशियल होता है वो स्टार्ट का 1.5 घंटा होता है। अगर आपका स्टार्ट का 1.5 घंटा एग्जाम में सही निकल गया भैया आपको कोई नहीं रोक सकता इस एग्जाम को क्रैक करने के। वो वाली बात है कि क्रिकेट के पिच पे अगर बाई चांस स्टार्ट के लोग आधा घंटा या 1 घंटा ढंग से खेल जाते हैं तो फिर नजरें बन जाती है, राइट। तो ये बताना चाह रहा हूं, बहुत बड़ी बात है और बहुत समझने वाली बात है, स्टूडेंट्स को सीरियसली नहीं लेते हैं भैया। एग्जाम की तैयारी करना और एग्जाम को क्रैक करना और 3 घंटे के अंदर जो स्ट्रेटेजी यूज करना है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। आप कितना ही पढ़ लो पर 3 घंटे में अपना माइंडसेट कैसे रख रहे हो और कैसे आप क्वेश्चन पेपर, कैसे आप क्वेश्चन पेपर को अटेंड कर रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। प्लीज इस बात को सीरियसली लीजिएगा जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं यहाँ पे, राइट। नेक्स्ट आपके पास 85 मिनट बचे हैं। मान लीजिए 85 के अंदर आपने एनएटी को फिर आपने दिया, अब मान लीजिए 20 मिनट में आपने यहाँ पे 2 क्वेश्चन भी सही कर दिए, चलो 2 क्वेश्चन बोल रहा हूं, ज्यादा ज्यादा ना, ज्यादा 2 बोल रहा हूं, 2 कर लीजिए सही है ना, आपका काम हो जाएगा। नेक्स्ट इसमें थोड़ा सा ज्यादा टाइम दीजिए, सुनिए आप इसको दीजिए 35 मिनट, है ना। इसके अंदर आप यहाँ पे क्या करिए कि मान लीजिए एमसीक्यू में 12 क्वेश्चन थे, मान लीजिए आपने 35 मिनट लिए 4 क्वेश्चन और कर दिए, है ना, क्योंकि थोड़ा टाइम लगेगा, है ना, सेकंड फेज में आपको कैलकुलेशन देखनी होगी, दिमाग लगाना होगा, है ना। देन उसके बाद जो हमारे पास एनएटी टाइप के क्वेश्चंस थे, मान लीजिए एनएटी टाइप के क्वेश्चंस आपने यहाँ पे दस है, पांच सही कर दिए, इसको भी आप पंद्रह मिनट में आपने दो क्वेश्चन सही कर दिए, राइट। सो टोटल आपके पास यहाँ पे आठ क्वेश्चन और हो जाएंगे, पच्चीस और आठ अगर आप देखें तो अराउंड टोटल आपने थर्टी थ्री क्वेश्चन यहाँ पे क्या कर दिए, अटेम्प्ट कर लिए। अब इससे ज्यादा दिमाग नहीं लगना है, ऐसा नहीं कि ज्यादा लालची नहीं होना कि नहीं मैं तो, तो मैं तो चालीस क्वेश्चन सही करूंगा। भैया भैया तूने थर्टी थ्री क्वेश्चन कर लिया ना, तेरा काम हो गया है ना, तेरे आराम से पचपन से साठ नंबर आ सकते हैं। अब ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का दिमाग मत लगाए, वैसे आपका टाइम ऑलमोस्ट यहाँ पे हो जाएगा। देखो आपके पास पचासी मिनट बचे थे, अब देखेंगे आप, अब लास्ट के पंद्रह मिनट बचे हैं, उस पंद्रह मिनट में आप देख लीजिए कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई क्वेश्चन आपने मार्क रिव्यू छोड़ दिया है, कुछ आपने गड़बड़ कर दी, तो उसमें लास्ट में पंद्रह मिनट आप शांति से उसको चेक कर लीजिए, है ना। जल्दीबाजी कहीं ना कहीं नुकसान का कारण बनती है, है ना। तो ये जो मैंने आपको स्ट्रेटेजी बताने की कोशिश करी, इसको आप कहीं ना कहीं इंप्लीमेंट करिए। एंड सुन, अगर आप यहां पे सोचते हैं कि यार मुझे सर रिस्क लेना है, मैं दो तीन क्वेश्चन में कंफ्यूज हो रहा हूं, तो भैया ले सकते हैं तीन से चार क्वेश्चन। अगर मान लीजिए थर्टी थ्री क्वेश्चन आप यहां पे कर रहे हैं तो थ्री पॉइंट थ्री मतलब लगभग तीन से चार क्वेश्चन आप यहां पे रिस्क ले सकते हैं, इससे ज्यादा रिस्क ना ले, राइट। कहीं ना कहीं वो आपके नुकसान का कारण बन सकती है। एक सबसे बड़ी समस्या स्टूडेंट की अभी आती है कि सर एग्जाम नजदीक आ रहा है, सर मैं डीमोटिवेट फील कर रहा हूं, सर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा। ये उन स्टूडेंट्स के साथ होता है जो मेहनत करते हैं, क्योंकि वो मेहनत करते हैं तो उनकी एक्सपेक्टेशन बढ़ती है और एक्सपेक्टेशन ही उनके दुख का कारण बन जाती है। तो मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि मेहनत करिए, ज्यादा दिमाग मत लगाइए, रिजल्ट पे मत जाइए, है ना। अगर आप मेहनत करेंगे हंड्रेड परसेंट, अगर आप यहां पे चीजों को जो मैं कह रहा हूं उस तरीके से करने की कोशिश करेंगे तो आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव आएगा। So be positive, stay positive. And जो क्वेश्चन पेपर जब आप सॉल्व करें तब उस तीन घंटे को थोड़ा समझदारी से यूटिलाइज करिए, क्योंकि वो तीन घंटे अगर आपने मूर्खता कर दी ना तो आपके साथ समस्याएं हो सकती है, राइट। सो यार यही सभी बातें मैं आप सभी से कहना चाह रहा था। इसमें मैंने एक सीरीज यहां पे चला रखी, अगर आप IIT JAM या GATE एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपको topic wise numerical answer type, multiple select questions में दिक्कत आ रही है तो यार आप मेरे वीडियोस देख सकते हैं, पूरी पूरी प्लेलिस्ट आपको यहां जाके मिल जाएगी। कुछ ट्रिक्स है जो कि MSQ सॉल्व करने में आपको बहुत हेल्पफुल होगी, तो यार वो भी आप प्लेलिस्ट यहां पे जाके देख सकते हैं। अगर आपको और भी क्वेश्चन यहां पे प्रैक्टिस करना है तो सुन, मैंने अभी एक बुक लॉन्च करी है जो कि कॉम्बैट सीरीज है IIT JAM की। यार इस बुक को अगर आप चाहें तो परचेज कर सकते हैं। लगभग थाउजेंड क्वेश्चंस का कलेक्शन मैंने यहाँ पे दिया है जो कि बहुत अच्छे क्वेश्चन है, numerical answer type, multiple choice question और मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन। इसमें कोई भी ऐसी बुक आपको मार्केट में नहीं मिलेगी जहां पर आपको ऐसे अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने के लिए मिलेगा। तो आप इस क्वेश्चन को प्रैक्टिस के लिए आप बाय कर सकते हैं। इसकी जो रेट है वो फोर फोर्टी नाइन है और इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या फिर आप अमेजॉन की साइट पर जाएंगे और वहां पर लिखेंगे IIT JAM test series book by GP sir या टेस्ट सीरीज बुक लिखेंगे तो ये बुक आपको दिख जाएगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और जो मैंने आपके सामने पॉइंट्स डिस्कस किए, इसमें अगर कोई पॉइंट ऐसा रह गया है जो आपका क्वेश्चन है तो प्लीज आप कमेंट करके जरूर बताइए। नेक्स्ट ऐसा कोई वीडियो मैं बनाऊंगा तो उसमें जरूर मैं आप लेने की कोशिश करूंगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मेहनत करते रहिए और अगर आप मेहनत करेंगे तो आपका उसका अगर आप मेहनत करेंगे तो उसका रिजल्ट हमेशा पॉजिटिव आएगा। ज्यादा डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है, नहीं ज्यादा नेगेटिव सोचने की जरूरत है, है ना।
क्योंकि मेहनत हमारे हाथ में है, बाकी जो मिलना है वो तो ऊपर वाले पे छोड़ दीजिए। अगर आपकी मेहनत सही है तो रिजल्ट हमेशा आपको अच्छा ही मिलेगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.